नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका मेरे चैनल Khushi Monu Lifestyle पर। फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम लिंग परीक्षण को लेकर कुछ ऐसे symptoms के बारे में जानने वाले हैं जो कि गर्भ में लड़का या लड़की होने के सबसे शुरुआती लक्षण माने जाते हैं और सबसे सटीक लक्षण भी माने जाते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के पैरों में ऐसे 5 बदलाव आते हैं जिन्हें अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान अपने शरीर में, अपने पैरों में समझ लेती हैं, इनकी मदद से आप अनुमान लगा सकती हैं कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु बेटा होगा या फिर बेटी होगी। क्योंकि फ्रेंड्स ये जो symptoms होते हैं ना, वो बहुत ही बारीक होते हैं और इन्हें सिर्फ और सिर्फ आप ही अपने शरीर में ऑब्जर्व कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप माँ बनने वाली हैं और आप भी चाहती हैं कि आपकी जो फैमिली है वो कंप्लीट फैमिली बन जाए, यानी कि अगर आपके पास पहले से बेटा है तो आपको एक बेटी हो जाए और अगर आपके पास एक बेटी है तो आपको एक बेटा हो जाए, तो ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इसीलिए फ्रेंड्स वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर बाद में ये वीडियो आपको अपने लिए यूजफुल लगता है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, इससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और ऐसे ही जानकारी आपको हर रोज प्राप्त होती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, वैसे तो प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में कई तरह के बदलाव आते हैं जिन्हें अगर आप ठीक से समझ लेती हैं तो आप अनुमान लगा सकती हैं कि आपके बेटा होने वाला है या फिर बेटी होने वाली है। इसके साथ ही फ्रेंड्स प्रेगनेंसी के दौरान किए जाने वाले Altrasound की मदद से भी आप अनुमान लगा सकती हैं कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु लड़का है या फिर लड़की, क्योंकि Altrasound में भी कुछ ऐसी बातें लिखी होती हैं जो गर्भ में लड़का होने पर अलग होती हैं और लड़की होने पर अलग होती हैं। इसी तरह के कुछ symptoms आपको अपने पैरों में भी नजर आते हैं, वो भी प्रेगनेंसी के दौरान। क्योंकि फ्रेंड्स प्रेगनेंसी का समय जैसे जैसे आगे बढ़ता है तो गर्भवती महिला के शरीर के अलग-अलग अंगों में अलग-अलग तरीके के बदलाव आना शुरू हो जाते हैं। तो अगर आपके घर में लड़का है तो आपको ये जो 5 लक्षण हैं अपने शरीर में जरूर नजर आएंगे, क्योंकि ये जो लक्षण हैं वो घर में लड़का होने के सबसे शुरुआती लक्षण हैं और घर में लड़का होने पर ही आपको ये नजर आएंगे। प्रेगनेंसी के symptoms की बात की जाए तो प्रेगनेंसी के जो symptoms होते हैं वो प्रत्येक महिला में अलग-अलग होते हैं। कई महिलाओं में ये जो symptoms होते हैं वो सेम होते हैं, तो कई महिलाओं में ये एकदम से अपोजिट भी हो जाते हैं। आज के वीडियो में ये जो 5 symptoms मैं आपको बताने वाली हूँ, इनका वैसे तो कोई वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है, लेकिन आज भी हमारी बुजुर्ग महिलाएं और अनुभवी लोग गर्भवती महिलाओं के शरीर में आने वाले इन्हीं बदलावों से 100% श्योर होके बता देते हैं कि आपको लड़का होगा या लड़की होगी। तो चलिए ज्यादा देर ना करते हुए इन लक्षणों को जान ही लेते हैं।
सबसे पहला लक्षण है पैरों में सूजन। जी हाँ फ्रेंड्स, मैंने कई बार कुछ महिलाओं को देखा है कि प्रेगनेंसी कंसीव करने के कुछ ही महीनों के बाद, यानी एक दो महीने के बाद से ही उनके पैरों में अचानक से सूजन आना शुरू हो जाती है। सूजन के साथ साथ कुछ महिलाओं के पैर एकदम से सुन्न हो जाते हैं, पैरों में चींटियां सी रेंगने लग जाती हैं, झंझनाहट सी महसूस होती है। तो फ्रेंड्स, वैसे तो ये आपकी प्रेगनेंसी के नौवें महीने में अक्सर 80 परसेंट महिलाओं को महसूस होता है, क्योंकि प्रेगनेंसी का जो नौवां महीना होता है ना, इस समय तक आपका जो बेबी है वो पूरी तरह से ग्रो कर चुका होता है और आपका वजन भी काफी बढ़ जाता है, जिससे आपके ऊपर का शरीर है यानी आपके पेट का जो भार है वो आपके पैरों पर आ जाता है। और इस दौरान अगर आप थोड़ी ज्यादा देर के लिए खड़ी हो जाती हैं या चल लेती हैं तो आपको आपके पैरों में सूजन, दर्द, झंझनाहट ऐसी समस्याएं होने लग जाती हैं। लेकिन अगर प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही यानी कि तीसरे चौथे महीने के बाद से ही अगर आपके थोड़ी देर खड़ा होने पर या जरा सा चल लेने के बाद या फिर कुछ भी एक्टिविटी ना करने के बावजूद भी आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पैरों में सूजन आ रही है, तो फ्रेंड्स इसे गर्भ में लड़का होने का सबसे सटीक लक्षण माना जाता है। दूसरा लक्षण है पैरों में बाल बढ़ना। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपके बाल एकदम से तेजी से बढ़ना शुरू हो गए हैं और आपके जो बाल हैं वो एकदम से हार्श यानी टाइट रूखे सूखे से हो गए हैं, तो इसे भी गर्भ में लड़का होने का संकेत माना जाता है। वहीं अगर आपकी प्रेगनेंसी के दौरान आपके बाल एकदम से सॉफ्ट, मुलायम और चमकदार हो गए हैं तो इसे घर में लड़की होने का संकेत माना जाता है। क्योंकि फ्रेंड्स डॉक्टर्स के अकॉर्डिंग भी ऐसा माना जाता है कि अगर गर्भवती महिला के घर में लड़का होता है तो उस महिला के शरीर में पुरुष हार्मोन का लेवल बढ़ जाता है, जिसकी वजह से उसके शरीर के कुछ अंगों में बहुत ज्यादा तेजी से बाल आना या उगना शुरू हो जाते हैं और ये जो बाल हैं वो बहुत ज्यादा टाइट से होते हैं, जैसे कि पुरुषों के होते हैं। वहीं जिन महिलाओं के घर में लड़की होती है तो उनके शरीर में महिला हार्मोन ज्यादा स्रावित होता है, तो इससे उनके जो बाल हैं वो एकदम से सॉफ्ट मुलायम हो जाते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान आपको इन दोनों में से कोई भी लक्षण नजर आ रहा है तो इनसे भी आप अनुमान लगा सकती हैं कि आपके घर में पल रहा शिशु हंड्रेड परसेंट लड़का होने वाला है या फिर लड़की होने वाली है। क्योंकि फ्रेंड्स अगर मेरी प्रेगनेंसी की बात की जाए तो मेरी प्रेगनेंसी के दौरान कुछ अलग सा ही हुआ था, यानी कि मेरी प्रेगनेंसी के छठवें सातवें महीने के बाद से मेरे जो बाल है वो एकदम से घने हो गए थे, यानी कि पहले से मेरे बाल घने नहीं है फ्रेंड्स, यानी कि बहुत ही ज्यादा लाइट बाल हैं मेरे। जैसे ही मेरी प्रेगनेंसी का समय आगे बढ़ा तो मेरे जो बाल हैं वो एकदम से शाइन करना शुरू हो गए थे, मेरे बाल एकदम सॉफ्ट मुलायम हो गए थे और तेजी से बढ़ना शुरू हो गए थे और मुझे डिलीवरी होने के बाद बेबी बॉय हुआ था। तो ये जो लक्षण है वो मेरी प्रेगनेंसी में थोड़ा सा अलग था। तीसरा लक्षण है पैरों में दर्द होना। अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपको आपके पैरों में बहुत ज्यादा दर्द रहता है, वैसे तो ऐसा लगभग 80-90% महिलाओं में प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही के दौरान होता है, क्योंकि इस समय तक आपका पेट काफी बढ़ जाता है, जिससे आपका पेट का जो बाहर है वो आपके पैरों पर आ जाता है और जैसे ही आप थोड़ी ज्यादा देर के लिए चलती फिरती हैं या फिर खड़ी हो जाती हैं तो इससे आपके पैरों में दर्द होना शुरू हो जाता है। लेकिन कुछ महिलाओं के साथ ऐसा चौथे पांचवें महीने के साथ से ही होता है, यानी कि जैसे ही वो कंसीव करती हैं उसके एक दो महीने के बाद से ही आपको जरा सी देर खड़े होने पर या जरा सा चल लेने पर ही आपको आपके पैरों में दर्द की समस्या रहती है। तो अगर आपको आपके पैरों में बहुत ज्यादा दर्द रहता है और ज्यादातर आपको आपके दाहिने पैर में दर्द ज्यादा रहता है तो फ्रेंड्स इसे भी गर्भ में लड़का होने का संकेत माना जाता है, क्योंकि डॉक्टर्स के अकॉर्डिंग भी ऐसा माना जाता है कि गर्भ में जो लड़के का स्थान होता है ना, वो आपकी ओवेरी यानी आपके गर्भाशय के राइट साइड में होता है और गर्भ में लड़की का जो स्थान होता है वो आपके गर्भ में लेफ्ट साइड की तरफ होता है। तो अगर आपके दाहिने पैर में ज्यादातर दर्द रहता है तो इसे भी गर्भ में लड़का होने का सबसे सटीक लक्षण माना जाता है। चौथा लक्षण है एड़ियां फटना। ऐसा माना जाता है कि जिन महिलाओं की एड़ियां एकदम से सॉफ्ट मुलायम हैं पहले से ही और कंसीव करने के बाद से ही उनकी एड़ियां फटना शुरू हो जाती हैं, एड़ियों में दरार आ जाती है, एड़ियों की जो स्किन है वो एकदम से रफ हो जाती है, तो इसे गर्भ में लड़की होने का संकेत माना जाता है। वहीं जिन महिलाओं की एड़ियां पहले से फटी हुई हैं और एकदम से ऐसी दरारें सी रहती हैं और उनकी जो एड़ियां हैं वो प्रेगनेंसी के दौरान एकदम सॉफ्ट मुलायम कोमल हो जाती हैं, एकदम चिकनी हो जाती हैं, तो फ्रेंड्स इसे गर्भ में लड़का होने का संकेत माना जाता है। तो प्रेगनेंसी के दौरान अपनी एड़ियों में आए इस एक बदलाव से भी आप अनुमान लगा सकती हैं कि आपके घर में पल रहा शिशु लड़का है या फिर लड़की। क्योंकि फ्रेंड्स मेरी प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही में जब मैं मेरे गांव गई थी, यानी मेरी ससुराल गई थी, हमारे यहाँ आज भी पुराने परंपराएं चल रही हैं तो बहुएं आज भी पर्दा करती हैं। तो मैं मेरे यहाँ पर एक धार्मिक अनुष्ठान था तो मैं अपने हस्बैंड के साथ गई थी। मेरी पूरी बॉडी कवर थी, केवल मेरे पैर की एड़ियां दिख रही थी। तो हमारे गांव के जो पुरोहित हैं काफी अनुभवी हैं हर चीज के मामले में। जब मैंने उनके आशीर्वाद के लिए मैं झुकी थी अपने हस्बैंड के साथ तो उन्होंने मुझे पैर छूने के लिए मना कर दिया था और उन्होंने मेरी एड़ियां देखने के बाद मेरे हस्बैंड को, मेरे ससुर को बताया था कि मुझे हंड्रेड परसेंट लड़का होगा। और फ्रेंड्स हुआ भी ऐसा ही, मुझे बेबी बॉय हुआ था। क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान मेरी जो एड़ियां थी वो एकदम से सॉफ्ट मुलायम हो गई थी और मेरी एड़ियों के पीछे की जो जगह है ना वो एकदम से लाल लाल सी हो गई थी। तो इस एक लक्षण से उन्होंने पहले ही बता दिया था कि मुझे हंड्रेड परसेंट लड़का ही होगा। पांचवा लक्षण है चलने की शुरुआत। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के चलने के तरीके से भी आप अनुमान लगा सकती हैं कि गर्भ में पल रहा शिशु लड़का होने वाला है या फिर लड़की। क्योंकि फ्रेंड्स ऐसा माना जाता है कि प्रेगनेंसी के दौरान चलते समय सबसे पहले अगर आपका दाहिना पैर आगे बढ़ता है तो इसे लड़का होने का संकेत माना जाता है। वहीं अगर आपका बायां पैर पहले अगर बढ़ता है तो इसे लड़की होने का संकेत माना जाता है। तो फ्रेंड्स, ये है वो पांच लक्षण जिन्हें अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान अपने शरीर में समझ लेती हैं तो आप भी बिना Altrasound की मदद लिए पता कर सकती हैं कि आपके घर में पल रहा शिशु लड़का होने वाला है या फिर लड़की होने वाली है। और फ्रेंड्स, एक बात मैं क्लियर कर देना चाहती हूँ कि ये जो प्रेगनेंसी के दौरान गर्भ में लड़का या लड़की होने के मैं आपको symptoms बताती हूँ, उनका वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है, लेकिन कुछ मामलों में यानी कि दस में से आठ महिलाओं में ये जो लक्षण है वो सही साबित होते हैं, लेकिन कुछ महिलाओं में ये एकदम से विपरीत भी हो जाते हैं। ऐसा इसीलिए होता है कि प्रेगनेंसी के जो symptoms होती हैं वो प्रत्येक महिला में एकदम अलग-अलग होती हैं। तो कुछ महिलाओं में तो ये हंड्रेड परसेंट मैच कर जाते हैं, वहीं कुछ महिलाओं में एकदम से अपोजिट हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद अपने लिए थोड़ा बहुत भी यूजफुल लगता है, पसंद आता है, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में भी शेयर करें, जिससे इसका लाभ सभी उठा सकें। इसके साथ ही अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।